विदाउट वेस्टिंग टाइम video की शुरुआत करते हैं nifty 50 से। nifty 50 की बात करें तो आज के दिन इसके अंदर एक बहुत ही बड़ा सेलिंग देखने को मिला। रीज़न आप लोगों को दो देखने को मिल जाता है। एक तो यहाँ पर से रशिया ने यूक्रेन के ऊपर जो मिसाइल्स का हमला किया है, ये एक यहाँ पर रीज़न देखने को मिल जाता है। और दूसरा रीज़न है कि जो डॉलर के सामने जो रुपी है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर टूटता हुआ नज़र आया, तो वो भी यहाँ पर से एक बहुत ही बड़ा रीज़न है जिसकी वजह से nifty 50 के अंदर गिरावट आती हुई नज़र आई। अभी रुका यहाँ पर रुकने की तैयारी कहाँ पर हो सकती है तो 16,830 का एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट जोन देखने को मिलता है, वहाँ पर nifty रुक सकता है। बाकी उससे नीचे गया तो फर्दर ये यहाँ पर nifty 50 के अंदर एक मैसिव गिरावट आने की पूरी संभावना है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं IT stocks जो आप लोगों के नज़र में रहने चाहिए और इनको लेकर जो खबरें हैं वो भी डिस्कस करेंगे। nifty 50 के कंपैरिजन में आप लोग देखोगे तो nifty IT के अंदर बहुत ही ज़्यादा हैवी प्रेशर देखने को मिल रहा है सेलिंग का। nifty 50 यहाँ पर से एक बहुत ही बड़ी अच्छी रिवाइवल के साथ ट्रेड हो रहा है, पर nifty यहाँ पर nifty आ, क्या बोलता है IT sector है वो यहाँ पर से इतना ज़्यादा कुछ बुलिश नहीं देखने को मिल रहा है, बल्कि यहाँ पर से टाइम के साथ बेरिश होता हुआ देखने को मिल जाता है। करना क्या चाहिए तो देखो इसके अंदर तो भाई स्ट्रेंथ है नहीं। जो यहाँ पर से nifty IT के जो बड़े शेयर्स है, जैसे यहाँ पर wipro की बात करें, tcs, infosys, hcltech जैसे लार्ज कैप शेयर्स है, उनके ऊपर आप लोगों का फोकस रहना चाहिए। उनके अंदर करना क्या चाहिए वो आप लोगों को बताने से पहले थोड़ी खबरों के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। देखो कल के दिन यहाँ पर से tcs का रिजल्ट आया। tcs के रिजल्ट ने यहाँ पर बाज़ार ने बहुत ही अच्छा अप्रिशिएशन दिया है। आज के दिन यहाँ पर से tcs के शेयर के रिजल्ट के बाद कोई भी मैसिव गिरावट या मैसिव यहाँ पर उछाल नहीं देखने को मिल रहा है। तो यार बाज़ार ने एक्सेप्ट कर लिया कि एक्सपेक्टेशन के मुताबिक तो tcs का रिजल्ट आया ही है। अभी करना क्या चाहिए, tcs के शेयर में यहाँ पर से उनतीस उनतीस सौ अस्सी रुपये के अराउंड एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट जोन बन रहा है, जो आप लोगों ने इस कंपनी के शेयर को बहुत ऊपर के लेवल्स के ऊपर एक्यूमुलेट करके रखा हुआ है। तो आप लोगों को यहाँ पर से एक मौका दिया जा रहा है। अभी यहाँ पर से उनतीस सौ उनतीस सौ अस्सी रुपये के अराउंड इस कंपनी के शेयर में एवरेज डाउन करना चाहते हो तो कर सकते हो। और उसके बाद भी यहाँ पर कंपनी का शेयर नीचे गिरता है, जिसकी पॉसिबिलिटीज़ बहुत कम है, फिर भी कंपनी का शेयर नीचे गिरता है तो आने वाले समय में सत्ताईस सौ तीस तक, चालीस रुपये तक के यहाँ पर लेवल्स दिखा सकता है। पर मेरा यहाँ पर से रिकमेंडेशन या हमारा मेरा मानना यही है कि आप लोग यहाँ पर से एवरेज डाउन करना चाहते हो तो उनतीस सौ अस्सी रुपये से अच्छा लेवल आप लोगों को अभी यहाँ पर नहीं देखने को मिल रहा है tcs के अंदर। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं अगली खबर के बारे में। tcs का रिजल्ट अच्छा आने के बाद यहाँ पर से infosys और बाकी IT कंपनियों में एक रौनक ची रौनक सी छाई हुई है। पर अभी यहाँ पर से infosys को लेकर अपडेट कुछ ऐसा है, तेरह अक्टूबर को ये कंपनी यहाँ पर बायबैक अनाउंसमेंट करने वाली है और इसी के साथ साथ इस कंपनी का यहाँ पर से कल के दिन यहाँ पर से, कल के दिन सॉरी तेरह अक्टूबर को ही इस कंपनी का यहाँ पर रिजल्ट भी आने वाला है, ठीक है। तो इस कंपनी के ऊपर ज़रूर से फोकस रखना। यहाँ पर दो बड़ी चीज़ें का अनाउंसमेंट होता हुआ नजर आएगा। अब यहाँ पर infosys के अंदर करना क्या चाहिए, तो देखो कंपनी का रिजल्ट तो भाई जो यहाँ पर आएगा वो आएगा। अभी के लिए आप लोग यहाँ पर टेक्निकल बेसिस के ऊपर कंपनी के शेयर में एक बहुत ही अच्छे सपोर्ट के ऊपर कंपनी का शेयर आता हुआ नजर आ रहा है। चौदह सौ दस रुपये या चौदह सौ रुपये के करीब इस कंपनी के शेयर को खरीदना चाहते हो तो खरीद सकते हो। बाकी यार उसका यहाँ पर ये चौदह सौ दस रुपये का लेवल है वो यहाँ पर टूटता है, उसके बाद कंपनी का शेयर एक बार फिर से ये नए वाले यहाँ पर से लोस बना सकता है, ठीक है। तो मेरा यहाँ पर से infosys को लेकर यहाँ पर एक ही चीज़ मैं बोलूँगा, कंपनी के शेयर में जो आप लोगों ने बहुत ऊपर के लेवल्स के ऊपर इन्वेस्टमेंट किया हुआ था तो ही आप लोग इस नीचे के लेवल्स के ऊपर एवरेज डाउन करना। बाकी इस कंपनी के अंदर एवरेज डाउन करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर कहीं पर ख़रीदा है तो ठीक है। और अभी यहाँ पर से इस कंपनी के शेयर में एवरेज अप भी मत करना, क्योंकि यार जो बाईबैक का अनाउंसमेंट है उसके बाद कंपनी के शेयर में यहाँ पर से देखना पड़ेगा कि कैसा यहाँ पर से मूवमेंट आता है, ठीक है। तो तेरह अक्टूबर को हमारा video आ जाएगा, वो वीडियो चेकआउट करने के बाद जो भी डिसीजन लेना है वो ले सकते हैं हम, ठीक है। अभी के लिए आप लोग इस कंपनी के शेयर में इन्वेस्टेड हो तो होल्ड रखो, इन्वेस्टेड नहीं है तो आप लोग यहाँ पर तेरह सौ छब्बीस रुपये के लेवल्स के ऊपर इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हो। अगली कंपनी आ जाती है H C L technology. H C L technology की बात करें तो ये कंपनी का शेयर बहुत ही ज़्यादा अच्छा सपोर्ट यहाँ पर एक रेंज बनाता हुआ नज़र आ रहा है। आप लोगों के सामने ये एक मैंने स्क्वायर बनाया है जहाँ पर से hcltech का शेयर है ना वो यहाँ पर से उतार चढ़ाव दिखा रहा है, मतलब यही रेंज के अंदर चलता हुआ नज़र आ रहा है। अभी यहाँ पर से रेंज का ब्रेकआउट देता है तो कंपनी के शेयर में एक अच्छी तेज़ी आ सकती है, ब्रेकडाउन देता है तो कंपनी का शेयर गिर सकता है। मेरा यहाँ पर से इस कंपनी को लेकर यहाँ पर सजेशन या आप लोग बोल सकते हो व्यू है कुछ ऐसा है, आठ सौ अस्सी रुपये का एक अच्छा सपोर्ट जोन देखने को मिल रहा है, वहाँ पर खरीदारी करने के मौके हैं। तो आप लोग एक्यूमुलेट करना चाहते हो इस कंपनी के शेयर को तो कर सकते हो यहाँ पर आठ सौ अस्सी रुपये के लेवल्स के आसपास। बाकी यहाँ पर बात करें इस कंपनी के शेयर में यहाँ पर कल बारह अक्टूबर को इस कंपनी का रिजल्ट भी है, तो बारह अक्टूबर को इस कंपनी के बारे में डिटेल video आ जाएगा। एक्सपेक्टेशन के मुताबिक यहाँ पर रिजल्ट आने की उम्मीद है। देखते हैं यार अभी यहाँ पर से रिजल्ट कैसा आता है कल के दिन, तो इस कंपनी के ऊपर ज़रूर से फोकस रखना। जो लार्ज कैप कंपनियों की बात करें इसमें से सबसे ज़्यादा गिरने वाले स्टॉक्स में बात करें ना तो सबसे ज़्यादा गिरता हुआ नज़र आया इन wipro. wipro की बात करें आज के दिन भी कंपनी का शेयर 45% की गिरावट के ऊपर ट्रेड हो रहा है। कंपनी के शेयर में यहाँ पर से इतना हैवी गिरावट आने के पीछे का कोई भी कारण नहीं है, क्योंकि देखो कंपनी के शेयर में एक बहुत ही अच्छी रैली देखने को मिली थी और ये रैली के बाद कंपनी के RESULTS यहाँ पर एक्सपेक्टेशन के हिसाब से ना आए, इसी की वजह से यहाँ पर से कंपनी के शेयर में रिजल्ट में रिजल्ट ना आया एक्सपेक्टेशन के मुताबिक, इसलिए गिरावट आने लगी, ठीक है। कल यहाँ पर से इस कंपनी के शेयर के ऊपर ज़रूर से फोकस रखना। कल बारह अक्टूबर को इस कंपनी का रिजल्ट आने वाला है क्वार्टर टू का, और ये रिजल्ट के बाद कंपनी का यहाँ पर से नेक्स्ट मूवमेंट यहाँ पर से क्या रह सकता है उसके बारे में सारी चीज़ें पता चलेगी। तो बारह अक्टूबर को इस कंपनी के ऊपर आप लोगों का फोकस रहना चाहिए। हमारी तरफ से तो भाई डिटेल video आ ही जाएगा, तो आप लोग ज़रूर से फोकस रखना। बाकी नीचे के लेवल्स के ऊपर आप लोग जो इस कंपनी के अंदर BUY ON DIP करना चाहते हो तो बहुत ही अच्छा लेवल देखने को मिलता है चार सौ नब्बे रुपये का, सॉरी तीन सौ नब्बे रुपये का लेवल, जहाँ पर आप लोग इस कंपनी के शेयर में बहुत ऊपर के लेवल्स के ऊपर इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है। तो एवरेज डाउन कर लेना, क्योंकि यार फिर से कंपनी के शेयर में तेज़ी आएगी ना, तब यहाँ पर कंपनी के शेयर में आप लोगों को प्रॉफिट में आना है तो आप लोगों को एवरेज, एवरेज डाउन करना पड़ेगा। बाकी आप लोग यहाँ पर से ऐसे भी शेयर को होल्ड करना चाहते हो ऐसे ही तो आप लोग कर सकते हो, ठीक है। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं ltts के बारे में। ltts की बात करें तो इसके अंदर एक बहुत ही बड़ा यहाँ पर से एक रे, देखो, देखो L T T S and mid cap I T stocks जो यहाँ पर अभी लार्ज कैप कैटेगरी के अंदर आ चुके हैं, ये ज़्यादा स्ट्रेंथ दिखा रहे हैं लार्ज कैप के, प्रॉपर लार्ज कैप के मुकाबले, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ पर से ltts की बात करें या lti की बात करें, सभी यहाँ पर स्टॉक्स है वो ज़्यादा स्ट्रेंथ दिखा रहे हैं बाकी I T कंपनियों के मुकाबले। कंपनी के शेयर में यहाँ पर से इन्वेस्टमेंट करने का मौका उनतीस सौ अस्सी रुपये के अराउंड देखने को मिलता है। कंपनी के शेयर में यहाँ पर से उनतीस सौ अस्सी रुपये के अराउंड इस कंपनी के शेयर में शेयर्स को एक्यूमुलेट कर सकती हो। बाकी यहाँ पर से कंपनी के शेयर में न्यू एंट्री लेनी है तो भी यहाँ पर से यही लेवल्स के आसपास करना। बाकी जो लोग इन्वेस्टेड हो ऑलरेडी वो लोग इस कंपनी के शेयर को होल्ड रख सकते हो, अभी कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ना बाय ना सेल, ठीक है। तो ये चीज़ ज़रूर से याद रखना। बाकी ऊपर के लेवल्स के ऊपर आप लोग यहाँ पर से, अ, बिकवाली करना चाहते हो तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन देखने को मिलता है, अ, तीन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये के आसपास। तो वो लेवल्स एक अच्छा रेजिस्टेंस जोन है, वहाँ पर बिकवाली करने का मौका मिल रहा है और पाँच हज़ार रुपये का भी एक अच्छा रेजिस्टेंस जोन देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में। जैसे मैंने बताया ltts के अंदर जैसे चार्ट है ना, वैसा ही एकदम सिमिलर सा चार्ट आप लोगों को lti का भी देखने को मिल जाता है। कंपनी का शेयर अभी यहाँ पर से तीन हज़ार, आ, सॉरी, पाँच हज़ार तीन, तीन, पाँच हज़ार तीस के आसपास आता है। तो आप लोग इस कंपनी के अंदर बिकवाली करना चाहते हो तो कर सकते हो। बाकी यार ये L T I, L T T S, mid cap I T stock जो अभी यहाँ पर से लार्ज कैप में आ चुके हैं, उन सभी स्टॉक्स के अंदर लंबे समय के लिए होल्ड करना चाहते हो तो भी करके चल सकते हो। नीचे की तरफ इस कंपनी के अंदर खरीदारी करने के लेवल्स है तीन हज़ार नौ सौ पचास रुपये और तीन हज़ार पाँच सौ साठ रुपये के। तो ये दोनों ही लेवल्स अच्छे यहाँ पर से बाइंग जोन देखने को मिल जाता है इस कंपनी के अंदर। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में। coforge की बात करें तो इस कंपनी का यहाँ पर से कुछ अलग ही सीन चल रहा है। पिछले कुछ टाइम में यहाँ पर ब्रेकडाउन के बाद ये जो कंपनी का शेयर है वो एक रेंज पैटर्न के अंदर चलता हुआ नज़र आ रहा है। तो जो आप लोग यहाँ पर से वो coforge के शेयर में यहाँ पर इन्वेस्टेड हो तो आप लोगों को यहाँ पर बहुत ऊपर के लेवल्स के ऊपर इन्वेस्टमेंट किया हुआ था, तो आप लोग इस कंपनी के शेयर में एवरेज डाउन कर लेना। तीन हज़ार दो सौ तीस रुपये का एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट जोन देखने को मिलता है, वहाँ पर कंपनी के शेयर में एक्यूमुलेशन करने का बहुत ही अच्छा मौका है। तो तीन हज़ार दो सौ, अ, चौ-, चौंतीस रुपये या तीस रुपये के करीब इस कंपनी के शेयर में एवरेज डाउन करके चल सकते हो, जो बहुत ऊपर के लेवल्स के ऊपर coforge के अंदर फंस चुके हो तो ठीक है। बाकी ये कंपनी के शेयर में आप लोग यहाँ पर से पेशेंटली वेट करना। कंपनी यहाँ पर से छोटी कंपनी है, कंपनी को यहाँ पर टाइम दो तो ही कंपनी ये पैसा बना कर देगी। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में।
अगली कंपनी आ जाती है tech mahindra. Tech mahindra की बात करें तो इस कंपनी के शेयर में तो भाई हैवी सेलिंग देखने को मिली है। कंपनी का शेयर टॉप लेवल से ऑलमोस्ट यहाँ पर 47% डाउन होता हुआ देखने को मिला है। कंपनी के शेयर में यहाँ पर से एक बार फिर से एक अच्छा सपोर्ट जोन फिर से आता हुआ नजर आ रहा है। अभी यहाँ पर से कंपनी का शेयर आप लोगों को फिर से नौ सौ पचहत्तर रुपये या यहाँ पर से नौ सौ चालीस रुपये के बीच में कहीं पर भी आता हुआ देखने को मिले तो इसमें इसमें से कोई भी यहाँ पर से अच्छे लेवल्स के ऊपर इस कंपनी के शेयर में आप लोग बाइंग करना चाहते हो या एवरेज डाउन करना चाहते हो तो कर सकते हो। एक अच्छा यहाँ पर मौका बनता हुआ नजर आ रहा है। बाकी यार इस कंपनी के शेयर में आप लोग यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो लॉन्ग टर्म का व्यू रखना सभी आईटी कंपनियों के अंदर, क्योंकि शॉर्ट टर्म में इन कंपनियों के अंदर कुछ ज़्यादा तेज़ी नहीं आने वाली है, ठीक है। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में। अगली कंपनी आ जाती है mindtree. mindtree की बात करें तो ये कंपनी का शेयर यहाँ पर थोड़ी स्ट्रेंथ दिखा रहा है बाकी कंपनियों के कंपैरिजन में। एक यहाँ पर से रेंज का ब्रेकआउट होने के बाद फिर से यहाँ पर ये कंपनी का शेयर एक रेंज के अंदर फंसता हुआ नजर आ रहा है। अभी यहाँ पर से कंपनी के शेयर में हो सकता है एक बार फिर से एक रेंज में यहाँ पर से ब्रेकआउट दे और फिर से ये कंपनी का शेयर एक रेंज में चले जाए और उसके बाद फिर से रेंज में यहाँ पर ब्रेकआउट दे, ऐसे कंपनी का शेयर ऊपर जा सकता है। तो मेरा यहाँ पर से एक चीज़ यहाँ पर mindtree को लेकर रहेगा कि ये कंपनी का ये जो रेंज का लोअर लेवल है तीन हज़ार बीस रुपये का, वहाँ पर एक अच्छा सपोर्ट जोन देखने को मिल रहा है, तो वहाँ पर ये कंपनी के शेयर को एक्यूमुलेट कर सकती हो। इसी के साथ साथ दो हज़ार छः सौ सत्तर रुपये का लेवल या अस्सी रुपये के लेवल्स के ऊपर भी इस कंपनी के शेयर में एक अच्छा मौका बन रहा है, तो वहाँ पर खरीदारी करना अभी के लिए करंट सिचुएशन में इस कंपनी के शेयर में कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। जब तीन हज़ार बीस रुपये के करीब आए तभी इस कंपनी के शेयर में एवरेज डाउन करना है तो करो, या न्यू एंट्री लेना चाहते हो तो ले सकते हो, ठीक है। ऊपर की तरफ बात करिए बेचना कहाँ पर है, तो बेचने के लेवल्स की बात करें तो तीन हज़ार छः सौ चालीस रुपये का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन है, जहाँ पर आप लोग बिकवाली करके चल सकते हो शॉर्ट टर्म के लिए। बाकी लॉन्ग टर्म में ये कंपनी के शेयर को होल्ड ही करके चलना। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं happiest mind technology इस कंपनी के बारे में। happiest mind technology ये कंपनी के शेयर में यहाँ पर से एक अच्छी तेजी आने के बाद फिर से एक फ्लैग यहाँ पर पैटर्न बनता है, तेजी आने के बाद फ्लैग पैटर्न बनता है। पर इस बार क्या हुआ है पता है, ये कंपनी के शेयर में फ्लैग पैटर्न वो यहाँ पर फेल होता हुआ नजर आ रहा है। अभी यहाँ पर से ये कंपनी का शेयर फिर से ये जो यहाँ पर लेवल है वो आप लोगों को मैंने दिखाया, वो यहाँ पर लेवल है six sorry nine hundred sixty eight rupees sixty seven rupees का लेवल वो यहाँ पर कंपनी का शेयर टच कर देता है। तो फर्दर ये कंपनी का शेयर फिर से आठ सौ रुपये तक के लेवल्स दिखा सकता है। मेरा इस कंपनी को लेकर एक ही यहाँ पर से मैं चीज़ बोलूँगा, कंपनी के शेयर में कंपनी बढ़िया है, कंपनी के अंदर एवरेज डाउन करना चाहते हो कर सकते हो, पर मेरे को यार अभी भी ये कंपनी के शेयर की वैल्यूएशन थोड़ी ज़्यादा लग रही है। कंपनी का शेयर आठ सौ रुपये के अराउंड आता है तो आप लोग इस कंपनी के अंदर एवरेज डाउन कर सकते हो। न्यू एंट्री लेना चाहते हो तो भी वहाँ पर ही लेना। बाकी आप लोग जो इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड हो, प्रॉफिट में हो लॉस में हो, नो मैटर, लंबे समय के लिए इस कंपनी के शेयर को होल्ड करके चल सकते हो। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में।
अगली कंपनी आ जाती है mphasis. mphasis की बात करें, ये कंपनी का शेयर एक बहुत ही ज़्यादा बेरिश यहाँ पर चलता हुआ नज़र आ रहा है। बाकी कंपनियों के कंपैरिजन में ज़्यादा बेरिश है, पर इस कंपनी के शेयर में आप लोग देखोगे एक समय पर ये कंपनी का शेयर एक रेंज के अंदर अच्छा चलता हुआ नज़र आता आ रहा था। उसके बाद ब्रेकडाउन होने के बाद कंपनी का शेयर एक अच्छे सपोर्ट के आसपास कंपनी का शेयर एक आप लोग बोल सकते हो सपोर्ट बना रहा है। कंपनी के शेयर में यहाँ पर खरीदारी करना चाहते हो तो दो दो हज़ार रुपये का एक अच्छा लेवल है जहाँ पर आप लोग इस कंपनी के अंदर एवरेज डाउन करके चल सकते हो। जो बहुत ऊपर के लेवल्स के ऊपर फंस चुके हो तो दो हज़ार रुपये का एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट जोन देखने को मिल सक मिल जाता है, ठीक है। उससे नीचे कंपनी का शेयर जाने की पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा कम है और कंपनी का शेयर चलो मान लेता है उससे नीचे भी जाता है तो आप लोगों को यहाँ पर से ये कंपनी के शेयर में बहुत नीचे की तरफ जाने की पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है। तो यार कंपनी के अंदर दो हज़ार रुपये में एक अच्छा लेवल मिल रहा है, दो हज़ार रुपये के लेवल्स के आसपास एवरेज डाउन करना चाहते हो तो कर सकते हो, ठीक है। अभी यहाँ पर बात करें mphasis के शेयर में यहाँ पर से मान लेते हैं यार एवरेज डाउन करने का यहाँ पर मौका भी बन रहा है और अभी कर भी लिया तो क्या करें, तो बार इस कंपनी के शेयर को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना, कुछ यहाँ पर शॉर्ट टर्म में इस कंपनी के अंदर कुछ बड़ा होने की एक्सपेक्टेशन मत रखना, ठीक है। और अभी यहाँ पर आप लोगों को ये सभी कंपनियों के बारे में, IT company की सभी कंपनियों के बारे में मैंने पूरा डिटेल में सारी चीज़ें बता दी है, कहाँ पर खरीदारी करने के लेवल्स है, बिकवाली करने के लेवल्स है। ऐसी हमारा वीडियो कंटेंट देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से ऑल पर कर देना। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय लव गुड बाय, फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ यार फटाफट से हमको वन थाउजेंड सब्सक्राइबर कंप्लीट कर रहे हैं, तो यार हमारी हेल्प करने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से ऑल पर कर देना, ठीक है। तो गुड बाय लव गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.